जय हिंद दोस्तों, स्वागत है A2b2 study की यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी सुबह से ही इंतज़ार में थे कि आज जो 2nd राउंड का काउंसलिंग का रिजल्ट है वो घोषित होने वाला था। जैसा कि आप अगर Jeecup के द्वारा जारी शेड्यूल में भी देखेंगे तो शेड्यूल में साफ-साफ लिखा गया है 2nd round of seat allotment result ये जारी होने वाला है आपका 14 सितंबर 2022, यानी कि आज। पर यहाँ पे आपको Jeecup की सरासर नाकामी दिख रही होगी, क्योंकि अभी 7 बजने वाला है और 7 बजने के बाद भी अभी तक अगर आप वेबसाइट पे चेक करेंगे तो 2nd राउंड का जो काउंसलिंग का रिजल्ट है वो नहीं जारी किया गया है। दोस्तों, फर्स्ट राउंड का जो काउंसलिंग कराया गया था वो आपका 11 से 13 के बीच में इसके समय दिया गया था, जिसमें कि फ्लॉट करने वाले स्टूडेंट 3000 रुपये फ़ी पेड करके वो 2nd राउंड की काउंसलिंग करे होंगे। वहीं जो स्टूडेंट फ्रीज किए होंगे उनकी तो बात ही ख़त्म। फ्रीज करने वाले स्टूडेंट पूरी की पूरी फीस, कॉलेज की जो भी फीस होगी, अलग-अलग ब्रांच के लिए, अलग-अलग स्टूडेंट के लिए अलग-अलग फीस रही होगी, तो उन्होंने अलग-अलग अपना फीस जो है वो पेड किया होगा। दोस्तों, उनका भी जो लिस्ट है वो बहुत ही जल्द जारी हो जाएगा, उसके लिए हम आपको सेपरेट वीडियो बनाकर इसकी जानकारी दे देंगे। पर यहाँ पे Jeecup की जो नाकामी है ना वो साफ-साफ दिख रही है। अभी तक जो आपका लिस्ट है वो जारी इनको कर देना चाहिए था, पर अभी भी इनका जो लिस्ट है ना वो जारी नहीं हुआ है। दोस्तों, उम्मीद है कि जो आपका लिस्ट है ना वो रात के 10 बजे तक जारी हो, लेकिन जारी तो होगा आज ही, ठीक है। इसलिए आप लोग वेबसाइट पे लगातार बने रहिए। लिस्ट तो जारी होगा आज ही, क्योंकि इन्होंने लिस्ट यहाँ पे साफ-साफ यहाँ पे अपने शेड्यूल में लिखा हुआ है कि 14/9/2022 यानी 14 सितंबर 2022 को लिस्ट जारी हो जाएगा। तो यहाँ पर इन्होंने काफ़ी लेट कर दिया, क्योंकि जो भी छात्र एक्सेप्ट या फिर यहाँ पे फ्रीज या फिर फ्लॉट 2nd राउंड में भी चूज करेंगे तो उनको भी प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। क्योंकि इन्होंने अगले ही दिन यानी 15, यहाँ पे देख सकते हैं आप 15, यहाँ पे ऊपर वाले 8वें नंबर पे अगर आप देखेंगे तो उन्होंने लिखा हुआ है online freeze float option selection document verification at the district help centre only for freeze candidate. जो भी स्टूडेंट फ्रीज सिलेक्ट करेंगे ना, क्योंकि अगर आपको 2nd राउंड में भी कॉलेज पसंद नहीं आता है, अगर आपको 2nd राउंड में भी कॉलेज जो पसंद नहीं आएगा तो आप तो करेंगे क्या करेंगे, आप करेंगे फ्लॉट कि आपको जो कॉलेज है वो थर्ड राउंड में मिलेगा, जो भी मिलेगा देखे जाएगा। पर अगर आपको कॉलेज पसंद आ गया है, ठीक है, ये तो नहीं पसंद वालों के लिए है। अगर आपको कॉलेज पसंद आ जाता है तो आप फ्रीज का चुनाव करेंगे और फ्रीज करते ही आपका वो कॉलेज कंफर्म हो जाएगा। उसको कंफर्म करने के लिए आपको जाना है अपने जो भी आपने हेल्प सेंटर चूज किया है काउंसलिंग के समय, वहाँ पर आपको जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के लिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए इन्होंने समय दिया हुआ है पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस से सत्रह नौ दो हज़ार बाईस, यानी पंद्रह, सोलह और सत्रह आपको तीन दिन का टाइम ये दे रहे हैं 2nd राउंड की काउंसलिंग के लिए। देखिए, फर्स्ट राउंड की जो काउंसलिंग हुई थी उसमें भी इन्होंने तीन दिन का ही समय दिया था, और जो 2nd राउंड की जो सीट अलॉटमेंट होता है ना, इसके लिए भी ये तीन दिन का ही समय दे रहे हैं, एक्स्ट्रा समय आपको नहीं दे रहे हैं। तो अगर आपकी लिस्ट जो है ना 2nd राउंड की सीट अलॉटमेंट की, अगर ये गलती करते हैं, आज जारी नहीं भी करते हैं ना, तो ये लिस्ट जो है वो कल जारी कर सकते हैं। तो आप सभी को घबराना नहीं है, क्योंकि आपको पूरा पूरा समय दिया जा रहा है। यहाँ पे यहाँ पे आपको कंप्लीट समय दिया जा रहा है कि तीन दिन तक आपकी जो documents verification and dv का काम है वो चलेगा। पर दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये हो जाती है कि आपका जो फर्स्ट डे है ना, पहला दिन, ठीक है, फर्स्ट डे जो है dv यानी documents verification के लिए, वो आपका पंद्रह तारीख ही है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पंद्रह सत्रह। तो अगर पंद्रह तारीख को ये, अगर पंद्रह सितंबर को आपका रिजल्ट जो है 2nd राउंड की काउंसलिंग का जारी करते हैं, तो आप तुरंत कैसे पहुंच पाएंगे अपना हेल्प सेंटर पे documents verification कराने? तो वहाँ पे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि अगर आप ये लिस्ट आज जारी हो गया होता सुबह तक, ठीक है, शाम के पाँच बजे तक अगर भी ये लिस्ट को जारी कर देते, रिजल्ट को घोषित कर देते, फिर भी छात्र जो थे वो अपना व्यवस्था वगैरह कर लेते, अपना जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह है उसको सेटअप कर लेते, पर इन्होंने बिल्कुल भी समय नहीं दिया। तो दोस्तों अभी आप वेबसाइट पर लगातार बने रहिए, मैं ज़्यादा लंबी वीडियो बनाना नहीं चाहता, बस आप सभी को आश्वासन देने के लिए और आप सभी के जो भी आपके अंदर डाउट बन रहे हैं ना, उसको दूर करने के लिए ये वीडियो मैंने लाया था। तो आप सभी वेबसाइट पे एक्टिव रहिए और जैसे ही कोई भी ऑफिशियल अपडेट आता है ना, हम आपको तुरंत वेबसाइट पे नोटिफाई कर देंगे। इसके लिए आप चैनल पे अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हम जैसे ही आपको नोटिफाई करेंगे ना, आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप जान जाएंगे कि जी सर आ चुका है 2nd राउंड का रिजल्ट। Thank you.